Welcome friends, मैं रविंद्र कुमार महतो एक बार फिर अपने RKTC YouTube channel पर आप लोगों का स्वागत करता हूँ। चैनल पर बहुत दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, मैं कुछ अपने व्यक्तिगत काम से बिजी था, पर अब मैं सोच रहा हूँ कि चैनल पर यदा कदा वीडियो बनाकर डाला करूँगा। चलिए आज हम लोग देखेंगे कि वो analog voltmeter और ammeter जो होता है उसका physical appearance से हम लोग उसको कैसे पहचान पाएंगे कि वो analog voltmeter ammeter moving coil type का है कि मूविंग आयरन टाइप का है कि डायनामोमीटर टाइप का है। चलिए इसके लिए कुछ कंसेप्ट है जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके माध्यम से इस चीज़ को समझने का प्रयास करेंगे।
आइए फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं permanent magnet moving coil instrument के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो ये देखिए, permanent magnet moving coil instrument का एक सिंपल डिज़ाइन यहाँ पे बनाया गया है। ये देखिए, एक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर पर मूविंग कॉइल को माउंट किया गया है। इसी मूविंग कॉइल पर अननोन करंट I apply किया जाता है। ठीक है, ये पूरा मूविंग सिस्टम शाफ्ट द्वारा सपोर्टेड है और शाफ्ट को एंड पर ज्वेल्ड बेयरिंग की मदद से सपोर्ट किया गया है। ये सब स्पाइरल स्प्रिंग्स जो है, ये हमारा कंट्रोल स्प्रिंग्स है जो फॉस्फर ब्रॉन्ज का बना हुआ होता है। यही कंट्रोल स्प्रिंग्स के थ्रू जो है हमारा मूविंग कॉइल जो है उसका इलेक्ट्रिकल कनेक्शन किया जाता है। यहाँ पे नॉर्थ और साउथ जो दो मैग्नेटिक पोल्स है वो परमानेंट मैग्नेट को रिप्रेजेंट करता है और ये परमानेंट मैग्नेट जो है मोस्टली हॉर्स शू टाइप का होता है। तो आइए हम लोग permanent magnet moving coil instrument के बारे में कुछ जानकारी को डिस्कस करते हैं। तो ये क्या है? ओनली फॉर डीसी एप्लीकेशंस, यानी एक permanent magnet moving coil instruments जो है वो केवल डीसी एप्लीकेशंस के लिए ही प्रयोग किया जाएगा, not for AC, only for DC applications. और फिर क्या है? Can be used as ammeter और वोल्टमीटर। तो हम लोग permanent magnet moving coil instrument को ammeter के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं, वोल्टमीटर के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ डीसी एप्लीकेशंस के लिए। अब देखते हैं as an ammeter. As an ammeter देखेंगे तो deflection angle theta is directly proportional to I, यानी हमारा जो स्केल बनेगा ammeter का वो लीनियर स्केल बनेगा या फिर यूनिफॉर्म स्केल बनेगा। तो इस चीज़ को यहाँ पे मैंने दिखाने का प्रयास किया है। ये देखिए पॉइंटर है जिसका डिफ्लेक्शन एंगल थीटा है और ये देखिए स्केल है आपका। स्केल में देखिए जीरो से पाँच वोल्ट में जितना स्पेसिंग है उतना ही स्पेसिंग पाँच से दस वोल्ट में है, यानी स्केल आपका लीनियर है या फिर यूनिफॉर्म है। यहाँ पे आप देखेंगे तो चूँकि ammeter है तो ammeter के लिए एम्पियर जो है वो इस तरह से ए लिख करके एम्पियर को रिप्रेजेंट किया जाता है और डीसी एप्लीकेशंस के लिए यहाँ पे अंडरलाइन का प्रयोग किया जाता है। तो जैसे आप देखेंगे अंडरलाइन समझ जाइएगा डीसी, ठीक है, और एम्पियर का ए देखिएगा तो समझ जाइएगा ammeter, ठीक है। अब देखेंगे कि एक पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है, उसको एक प्रैक्टिकल ammeter बनाना है या प्रैक्टिकल डीसी ammeter बनाना है तो उसके पैरेलल पर जो है लो शंट रेसिस्टेंस आरएसएस का प्रयोग कर देना है, ठीक है। अब देखेंगे एज ए वोल्ट मीटर।
एज ए वोल्ट मीटर हमारा क्या होगा, deflection angle theta is directly proportional to V हो जाएगा। तो यहाँ भी हमारा जो है डीसी वोल्ट मीटर जो तैयार होगा उसका स्केल लीनियर होगा या फिर यूनिफॉर्म होगा, जिसको मैंने इस पिक्चर में दिखाने का प्रयास किया है। ये देखिए पॉइंटर, इसका डिफ्लेक्शन एंगल थीटा, और यहाँ देखिए ये स्केल बना हुआ है। तो जीरो से दस वोल्ट में जितना स्पेसिंग है उतना ही दस वोल्ट से बीस वोल्ट में स्पेसिंग है, यानी स्पेसिंग हमारा यूनिफॉर्म है, ठीक है, यानी स्केल लीनियर हो गया या फिर यूनिफॉर्म हो गया। यहाँ भी वोल्ट मीटर का जो वोल्ट होता है उसको इसमें दिखाया जाता है और डीसी एप्लीकेशंस के लिए अंडरलाइन दिखाया जाता है, ठीक है। तो ये अंडरलाइन से डीसी एप्लीकेशंस और we for volt meter हो गया, ठीक है। अब देखिए एक प्रैक्टिकल जो आपका पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट होता है उसको एक प्रैक्टिकल डीसी वोल्ट मीटर बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए सीरीज में हाई रेसिस्टेंस जो है आपको लगा देना है, ठीक है। ये हाई रेसिस्टेंस सीरीज में देना होगा, ठीक है। तो यहाँ ammeter के लिए लो शंट रेसिस्टेंस और वोल्ट मीटर के लिए हाई सीरीज रेसिस्टेंस, ये दोनों ही मैंगनीन या कॉन्स्टेंट का बनता है, ठीक है, जिसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट काफ़ी कम होता है, यानी ये सब पर क्या होगा कि टेम्परेचर वेरिएशन का इफेक्ट बहुत कम पड़ता है, यानी टेम्परेचर वेरी होगा बट इसका अपना जो रेजिस्टेंस है उसमें बहुत कम चेंजेज आता है। अब हम लोग देखेंगे मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के बारे में, ठीक है। तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट का एक सिंपल डिज़ाइन यहाँ पे मैंने जो है बनाने का प्रयास किया है। ये दो टाइप का होता है, अट्रैक्शन टाइप और रिपल्सन टाइप, पर अभी जो पिक्चर है वो अट्रैक्शन टाइप का जो है यहाँ पे दिखाने का प्रयास किया गया है, ठीक है। ये देखिए एक स्टेशनरी कॉयल है जिस पर अननोन करंट आई अप्लाई करना है, और ये देखिए एक सॉफ्ट मूविंग आयरन है जिसको शाफ्ट द्वारा जो है साइड से पाइवोट किया गया है, और इसी शाफ्ट से जो है पॉइंटर लगा हुआ है, पॉइंटर के बगल में स्केल होता है, ठीक है। और जैसे ही इस पर अननोन करंट अप्लाई करेंगे तो ये अपना एक, ठीक है, मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, और उस मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण क्या होगा, ये सॉफ्ट मूविंग आयरन जो है अट्रैक्ट होता है कॉइल की ओर, जिसके कारण पॉइंटर में डिफ्लेक्शन मिलता है, ठीक है। अब देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, ठीक है। तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो for both AC and DC applications, इसको हम लोग एसी डीसी दोनों के लिए प्रयोग कर सकते हैं, और can be used as voltmeter और ammeter. तो इसको आप वोल्ट मीटर के रूप में भी प्रयोग कर सकते हो, ammeter के रूप में भी प्रयोग कर सकते हो, और एसी डीसी दोनों एप्लीकेशंस के लिए सही है, ठीक है। अब देखते हैं एज एन ammeter, ठीक है, deflection angle theta is directly proportional to square of current, यानी theta is directly proportional to I square. इस वजह से जो ammeter तैयार होगा, ठीक है, वो उसका जो स्केल होगा वो स्क्वायर लॉ को पालन करेगा, या फिर आप समझ लीजिए उसका जो स्केल होगा वो नॉन यूनिफॉर्म स्केल होगा। क्लियर। अच्छा, as a voltmeter deflection angle theta is directly proportional to square of voltage, यानी theta is directly proportional to V square. तो इसलिए जो वोल्ट मीटर तैयार होगा उसका भी जो स्केल होगा, ठीक है, वो स्क्वायर लॉ को पालन करेगा या फिर नॉन यूनिफॉर्म स्केल होगा। तो अब देखिए यहाँ पे एक मूविंग आयरन एसी वोल्ट मीटर जो है मैंने दिखाने का प्रयास किया है। ये देखिए पॉइंटर है, जिसका डिफ्लेक्शन एंगल थीटा है, और ये देखिए स्केल यहाँ पे बनाने का प्रयास किया गया है। इसमें देखिए जीरो से दस वोल्ट के बीच में जितना स्पेसिंग है उससे ज़्यादा स्पेसिंग दस से बीस के बीच में है और उससे ज़्यादा स्पेसिंग बीस से तीस के बीच में है। तो आपका स्पेल, आपका जो स्केल है वो स्क्वायर लॉ को पालन कर रहा है या फिर नॉन यूनिफॉर्म है। अब चूंकि एसी का बात हो रहा है तो एसी का बात हो रहा है तो एसी का सिंबल यहाँ पे दिया जा रहा है, ठीक है, और वोल्ट मीटर के लिए भी का उपयोग किया जा रहा है। तो एसी का सिंबल जैसे देखिएगा और भी देखिएगा तो आप समझ जाइएगा कि ये एसी वोल्ट मीटर का बात कर रहा है। क्लियर। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है कि यही स्क्वायर लॉ जो है वो डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट भी फॉलो करता है, इसीलिए इस तरह के साथ जो है, इस तरह का जो रिप्रेजेंटेशन है उसके साथ अगर आप एसी वोल्ट मीटर की बात करेंगे तो वो मूविंग आयरन टाइप का भी हो सकता है या डायनोमीटर टाइप का भी हो सकता है। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे एक मूविंग आयरन, ठीक है, डीसी वोल्ट मीटर। अब डीसी का बात करेंगे तो यहाँ पे डीसी का जो अंडरलाइन होता है वो यूज हुआ है और वोल्ट मीटर का भी यूज हुआ है। यहाँ भी आप स्केल देखेंगे तो स्क्वायर लॉ में स्केल बना हुआ है या फिर स्केल नॉन यूनिफॉर्म बना हुआ है, लेकिन ये जो स्क्वायर लॉ है वो मूविंग आयरन के साथ साथ डायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट में भी फॉलो होता है, इसलिए इसको आप मूविंग आयरन डीसी वोल्टमीटर कह सकते हो या फिर डायनोमीटर टाइप डीसी वोल्टमीटर कह सकते हो। ठीक है, अब बात हो गया कि हम लोग physical appearance से पहचानेंगे कैसे। ठीक है, तो पहचानने का सिंपल तरीका है कि अगर आपको अंडरलाइन दिखता है, ठीक है, ammeter हो या वोल्टमीटर हो, अंडरलाइन दिखता है तो समझ जाइए वो डीसी एप्लीकेशंस के लिए है। ठीक है, और अगर स्केल यूनिफॉर्म बना हुआ है, यूनिफॉर्म स्केल है या स्केल लीनियर है, तो आप समझ जाइए सीधे कि वो मूविंग कॉइल का बात कर रहा है। ठीक है, तो अंडरलाइन डीसी के लिए और यूनिफॉर्म स्केल यदि मिलता है तो समझ जाइए सीधे मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट का रिप्रेजेंटेशन हो रहा है। और अगर, अगर एसी का सिंबल मिलता है और भी है तो ये एसी वोल्ट मीटर हो गया। ठीक है, और स्केल अगर आपका नॉन यूनिफॉर्म है तो यहाँ दो केस हो सकता है, ये मूविंग आयरन का केस हो सकता है और डायनामीटर टाइप का भी केस हो सकता है। ठीक है, उसी तरह से यहाँ पर पे अगर डीसी वोल्ट मीटर का साइन यहाँ पे मिलता है और स्केल आपका नॉन यूनिफॉर्म है तो ये मूविंग आयरन का भी केस हो सकता है, डायनामीटर टाइप का भी केस हो सकता है। तो ऑप्शन में क्या रहेगा उस हिसाब से आपको पिकअप कर लेना है। ठीक है, एक चीज़ और यहाँ पे बता देना चाहेंगे कि जब भी एसी वोल्ट मीटर हो या एसी ammeter का बात हो तो उसका रेंज एक्सटेंशन करने के लिए हम लोग ammeter के लिए सीटी का प्रयोग करते हैं, करंट ट्रांसफार्मर का प्रयोग करते हैं, और वोल्ट मीटर का रेंज एक्सटेंशन के लिए हम लोग पीटी का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो एसी वोल्ट मीटर का रेंज एक्सटेंशन करना है तो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर पीटी का प्रयोग करेंगे, और एसी ammeter का अगर ठीक है रेंज एक्सटेंशन करना है तो करंट ट्रांसफार्मर सीटी का प्रयोग करते हैं। आशा करते हैं ये जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आगे भी इस तरह का वीडियो बनाते रहें, उसके लिए चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। धन्यवाद।